नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव एक बार फिर से Sanskrit की इस कक्षा में UP Board के कक्षा दसवीं के छात्रों का स्वागत करती हूँ। छात्रों, आज हम जिस विषय के ऊपर चर्चा करेंगे वह आप सब लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि वी आर इंडियन, इस नाम से आप सभी अपने आप को पहचानते हैं कि वी आर इंडियन यानी हम सब भारतीय हैं। तो छात्रों, आज जो अध्याय है उसका नाम है वयं भारतीय, यानी हम सब भारतीय हैं। ठीक है, तो छात्रों आज इस पाठ में क्या बताया जा रहा है भारत, हम सब भारतीय के माध्यम से, उसको जानने के लिए आइए हम लोग देखते हैं क्लास टेन Sanskrit सप्तमा पाठा वयं भारतीय का प्रथमा भागा। प्रस्तुत पाठ में पाठ परिचय, गद्यांशों का Hindi भाषा में अर्थ सहित संधि विच्छेद पर हमने प्रकाश डाला। तो पाठ परिचय ध्यान से सुनिए। प्रस्तुत पाठ राष्ट्रीय एकता की भावना पर आधारित है। हम सब भारतीय हैं, भारतीयता ही हमारी पहचान होनी चाहिए। ये आप सभी लोग जानती हैं कि आप सब भारतीय हैं और भारतीयता ही आपकी पहचान है। सभी धर्म वस्तुतः एक हैं, उन सब का गंतव्य एक ही है, यद्यपि उस सत्य तक पहुंचने का मार्ग भिन्न भिन्न है। भिन्न भिन्न है यानी अलग अलग है। यानी हम लोग अनेक जाति धर्म के होते हुए भी हम लोग एक देश में निवास करते हैं और हमारा सबका गंतव्य एक ही है, परंतु उस सत्य तक पहुंचने का मार्ग अलग अलग है। सभी धर्मों में मानव कल्याण का पक्ष ही जो है वो प्रधान है, यानी मानव को कल्याण करना चाहिए, या सभी धर्मों में प्रधान पक्ष है। तो आइए देखते हैं गद्यांश को। अध्यापिका भो छात्रा, अद्य हम सामान्य ज्ञान ज्ञान विषयकम प्रश्नं प्रश्नं पृच्छामि। आफ्ताब कथय महात्मनो बुद्धस्य चरित विषये त्वं किम जानासि। यानी अध्यापक आए हैं, यहाँ पर नाटक हो रहा है, अध्यापक आए हैं और कह रहे हैं भो छात्रा यानी हे छात्रों, अद्य हम यानी आज मैं सामान्य ज्ञान विषयकम यानी सामान्य ज्ञान विषय में प्रश्नम पृच्छामि यानी प्रश्न पूछूंगा। फिर वो एक बच्चे को कह रहे हैं आफ्ताब यानी एक बच्चे का नाम है, कथय महात्मनो यानी कहो महात्मना, महात्मनो यानी महात्मना, बुद्ध से यानी बुद्ध, चरित विषय त्वम किम जानासि यानी कहो तुम महात्मा बुद्ध के चरित्र के विषय में क्या जानते हो, ऐसा उन्होंने आफ्ताब से पूछा।
तब आफ्ताब कहता है कि महात्मा बुद्धा बाल्यादेव अति चिंतनशीला परम कारुणी, यानी महात्मा बुद्ध जो है बाल्यादेव यानी बचपन से ही अति चिंतनशीला यानी बहुत चिंतनशील और परम कारुणी यानी परम दयालु थे। संसारगत दुख से परिहार कथम स्यादिति सदैव चिंतयति स्म, यानी सदैव यानी हमेशा संसारगत दुख से यानी संसार के दुखों से कैसे दूर होगा, परिहारा यानी कैसे दूर होगा, कथम स्यादिति ऐसा वह हमेशा सोचते रहते थे। सा धार्मिक पाखंड से खंडनम चकारा, और वो जो धार्मिक पाखंडी जो रूढ़िवादिता होती है उसका वह विरोध करते थे। और महात्मनो बुद्धस्योपदेशा सर्वसाधारण से कृते अपि उपादेया सिद्ध्यन्ति, यानी महात्मा बुद्ध के जो उपदेश है वो आम जनता के लिए यानी सर्वसाधारण के लिए भी उपादेय है, उपादेय सिद्ध हुए हैं। तो ऐसा उसने बता दिया कि महात्मा बुद्ध बचपन से ही चिंतनशील और परम दयालु थे। वे सदैव संसार को दुखों से मुक्त कराने की सोचा करते थे। उन्होंने समाज में व्याप्त धार्मिक पाखंडों को खुलकर विरोध किया था और महात्मा बुद्ध के उपदेश सभी के लिए उपयोगी सिद्ध हुए थे। अध्यापका जसविंदर ईसा मसीह मानवान किमु किमुपादिशत, यानी अध्यापक ने अब दूसरे बच्चे से पूछा, उसका नाम था जसविंदर। ईसा मसीह मानवा नाम किम किम उपादिशत, यानी ईसा मसीह ने मानवों को क्या उपदेश दिए हैं? तब जसविंदर कहता है ख्रीष्ट धर्म प्रवर्तका ईसा मसीह आर्त जनानाम आरती हरणाय निर्धन जनानाम कल्याणाय रोग पीड़िता नाश्य परित्राणाय लोक मुपादिशत दिशति स्म। यानी उसने क्या कहा कि ख्रीष्ट धर्म ईसाई धर्म, ख्रीष्ट धर्म यानी ईसाई धर्म। जसविंदर ने कहा कि ईसाई धर्म के प्रवर्तक ईसा मसीह ने आर्त जनाना यानी दुखी लोगों के लिए, आरती हरणाय यानी दुखी लोगों के दुख को दूर करने के लिए, और निर्धन जनानाम कल्याणाय यानी निर्धन के गरीबों के कल्याण के लिए और रोग पीड़ितों का नाश करने के लिए लोगों को यहाँ पर क्या कहते थे, रोगियों की पीड़ा हरने के लिए क्या कहते थे, लोकम उपदिशति यानी संसार को उपदेश देते थे। मानवता या सेवा भगवता सेविति तस्योपदेश वचनानी, यानी मानव की सेवा करना भगवान की सेवा के बराबर है, ऐसा उसका उपदेश होता था। यानी उनका उपदेश क्या था कि अगर आप मानव की सेवा करोगे तो आप भगवान की सेवा करो, ऐसे उनके उपदेश के वचन होते थे। सा दीन दुखी तानाम सेवायामेव ईश्वर से साक्षात्कारम करोति स्म, यानी वह दीन दुखियों की सेवा में ही ईश्वर का साक्षात्कार समझते थे। तो ईसाई धर्म के प्रवर्तक ईसा मसीह ने दुखी दुखियों के दुखों को दूर करने, निर्धनों का कल्याण करने और रोगियों की पीड़ा हरने के लिए संसार को उपदेश दिया।
मानव सेवा के द्वारा ही ईश्वर की सेवा होती है, यही उनके उपदेश का मूल सार है। वे दीन दुखियों की सेवा से ही ईश्वर का साक्षात्कार किया जा सकता है। अध्यापिका दीपिका, यानी अब तीसरे बच्चे को कह रहे हैं दीपक, गुरु गोविंद सिंह किमर्थम पूज्य, यानी गुरु गोविंद सिंह किस लिए पूजे जाते हैं? तो दीपक कहता है, सिख धर्म से दशमो गुरु गुरु गोविंद सिंह जन्मभूमि रक्षार्थम देशभक्ति भावनया आत्मोत्सर्गम करोत। यानी दीपक ने बताया कि सिख धर्म से दशमो गुरु, यानी सिख धर्म के दसवें गुरु कौन थे? गुरु गोविंद सिंह थे छात्रों। और जन्मभूमि रक्षार्थम यानी जन्मभूमि की रक्षा के लिए, और देशभक्ति भावना यानी देशभक्ति की भावना से आत्मोत्सर्गम अकरोत यानी आत्मसर्ग कर दिया था। नेक्स्ट है छात्रों, कक्षा विसर्जिता मध्यान्ह समय संजाता, यानी कक्षा छूट जाती है और लंच का समय हो जाता है। छात्रा स्वल्पाहारार्थम इतस्था तिष्ठन्ति, और छात्र लोग क्या है, जब लंच समय होता है तो इधर उधर सब लोग अपने अपने ग्रुप में बैठ जाते हैं, तो वैसे ही भोजन करने के लिए इधर उधर बैठ गए। आफ्ताबा दीपक जसविंदरो आगच्छताम, यानी आफ्ताब देखता है कि दीपक और जसविंदर आ रहे हैं। वयम भोजनम करिष्यामः, यानी हम लोग भोजन करेंगे। दीपिका तस्मै प्रत्युत्तरम न ददाति अपि त्वा सरपति, यानी हम लोग आफ्ताब देखता है दीपक और जसविंदर आते हैं। <clears throat> तब सब लोग मिलके कहते हैं कि हम लोग भोजन करेंगे, परंतु दीपक उनका उत्तर नहीं देता है और वहां से चला जाता है। जसविंदरा सर्वेषां बालकानां मुखान् अवलोकयति, यानी जसविंदर जो था वो सभी बालकों का मुख को देखता है। अश्रुणी प्रवाहयति, और रोने लगता है। क्यों रोता है? कहता है अद्य मम पार्श्वे भोजनाय किंचिदपि नास्ति, यानी आज मेरे पास भोजन के लिए कुछ भी नहीं है। निर्धनो हम, यानी मैं गरीब हूँ। क्षुत प्रपीड़ितो अस्मि इति रोदति, और मैं गरीब होने के साथ साथ आज क्या हूँ, भूखा भी हूँ, ऐसा कहकर वह रोता है। तब आफ्ताब तम क्षमास्वती, यानी आफ्ताब उसे सांत्वना देता है। पीटरा स्वभोजनम जसविंदराय ददाती चा, और पीटर अपना भोजन जसविंदर को देता है। क्षुत प्रपीड़ितो जसविंदरा भोजनम करोति, और उसको उसको जसविंदर भोजन कराता है। कतिपय दिवसानन्तरं परीक्षा सारणीं दृष्ट्वा ते परस्परं वार्तालापं कुरुति कुर्वन्ति, यानी अब आफ्ताब ने उसे शांत किया और पीटर ने अपना भोजन दे दिया और सब लोग मिल बांट कर खाना खा लिए। फिर क्या होता है, कुछ दिनों के बाद परीक्षा सारिणी दृष्ट्वा, यानी परीक्षा की टाइम टेबल आता है और ते परस्परम वार्तालापम कुर्वन्ति, और वो सब आपस में बातचीत करते हैं। क्या करते हैं? जसविंदरा अर्धवार्षिकी परीक्षा अति निकटता निकिटा निकट निकटता अस्ति, यानी अर्धवार्षिक यानी छमाही परीक्षा जो है वो बहुत ही पास आ गई है। किंतु मम पार्श्वे परीक्षा शुल्क प्रदानाय धनम नास्ति, यानी किंतु मेरे पास में परीक्षा शुल्क देने के लिए पैसा भी नहीं है। मम पिता अकस्मात् अति रुग्णः जाता, यति किंचिदपि द्रव्यं मम पार्श्वे आसीत् तस्य तदपि चिकित्सायां व्ययितम। यानी उसने क्या बोला कि आज अर्धवार्षिक परीक्षा बहुत पास है, किंतु मेरे पास परीक्षा शुल्क देने के लिए पैसे भी नहीं हैं। मेरे पिता जो हैं वो अचानक से क्या हो गए, बीमार हो गए हैं, और जो कुछ धन मेरे पास था वह सब उनकी बीमारी में मैंने लगा दिया है। पीटरा अहम तो परीक्षा शुल्कम दास्यामि, यानी पीटर अब कहता है अहम तो परीक्षा शुल्कम, यानी मैं तुम्हारी परीक्षा शुल्क दास्यामि यानी दे दूंगा। भगवता प्रसादेन यानी भगवान की कृपा से या भगवान की दया से, मम पितु पार्श्वे यानी मेरे पिता के पास में प्रभुतम धनम वर्तते यानी बहुत धन है, ऐसा वह बोलता है। जसविंदरा, अब जसविंदर कह रहा है अद्य दीपको ना लक्ष्यते, यानी आज दीपक नहीं दिखाई दे रहा है। कदाचित स विद्यालयम नागता, कदाचित यानी शायद वह विद्यालय नहीं आया। मन्ये सा चलचित्रावलोकनाय गतः स्यात्, यानी मानता हूँ शायद वह पिक्चर देखने, चलचित्रावलोकनाय यानी पिक्चर देखने गया होगा। पीटरा कहता है मैवम भड़, यानी ऐसा मत कहो। अद्य केनापि दुष्ट बालकेन तस्योपरि बम्ब प्रक्षेपा कृता, यानी आज किसी दुष्ट बालक के द्वारा उसके ऊपर क्या किया गया है, बम्ब प्रक्षेपा यानी बम फेंका गया है। तीव्र तीव्रया रुधिर धारया तस्य मुखम रक्ति रंजिता आसीत, यानी उसके मुंह से खूब खून की धारा बह रही थी। तस्य शल्य चिकित्साया कृते रक्तम अपेक्षित, यानी उसकी शल्य चिकित्सा के लिए खून की आवश्यकता है, किंतु तद्वर्ग से रक्तम नो उपलभ्यते, यानी किंतु उसके वर्ग का यानी जिस ग्रुप का वह है वह ग्रुप खून का नहीं मिल रहा है। हंत दुख है, तस्य बांध जनानामपि रक्तम दीपक से रक्तेन सह साम्यम न भजते, यानी उसके बंधु बांधवों का भी, उनके घर के लोगों का भी जो दीपक के हैं, दीपक के साथ में उसका खे उनका खून जो है, ब्लड जो मैच नहीं हो रहा है। साम्यम न भजते यानी ब्लड मैच नहीं हो रहा है। तो छात्रों, और दीपकम संभजते, और कोई दूसरा उनको खून देने को तैयार भी नहीं है, ऐसा उसने कहा। तो छात्रों, इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस अंश में आपने जाना कि हम सब भारतीय हैं, इसमें अध्यापक और छात्र हैं और अध्यापक बच्चों से एक एक करके एक एक धर्म के विषय में पूछते जा रहे हैं और छात्र उनका सही सही जवाब दे रहे हैं। और उसी बीच में क्या होता है, एक बच्चा है जसविंदर नाम का, जिसके पास न खाने को पैसा है ना उसको क्या कहते हैं फीस देने के लिए पैसा है, तो सब उसकी हेल्प करते हैं। तो ये मदद करना हमारा मानव कल्याण, हमारा मानवता दिखाता है। तो छात्रों, इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस अंश में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप aas vidyalaya के ऐप्स को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।